हेलो गाइस, तो अभी के टाइम में इस तरह के रील बहुत वायरल है instagram पर, तो इसे एडिट kaise kare चलिए जान लेते हैं।
आ चुकी हूँ मोबाइल स्क्रीन पर, तो चले जाएंगे सिंपली instagram पर हमारे। तो यहाँ पर आपको कोई भी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपली instagram ही काफ़ी है हमारे लिए। तो चले जाएंगे रील वाले सेक्शन पर। तो आप देखिए इस टाइम भी मैंने ओपन किया, फिर से वही रील आ रहा है, तो मतलब ये रील बहुत ही वायरल है। उसके बाद कैमरे में जाकर रील वाले ऑप्शन को हम चुन लेंगे। उसके बाद जो इफ़ेक्ट लगेगा उसे पहले हम सर्च कर लेते हैं। तो वो इफ़ेक्ट का नाम मैं यहाँ पर सर्च कर ली हूँ, आप अच्छे से देख लेना। उसके बाद इसको हम देख लेंगे, ये फर्स्ट में वो इफ़ेक्ट आ चुका है। तो आप एक काम करना, इसको सेव करके रखना। तो ये है वो इफ़ेक्ट। आप लोगों को अगर अच्छे से समझ नहीं आए तो मैंने इस पर एक मार्क बना दिया है। तो ये इफ़ेक्ट को आपको सिंपली यहाँ से सेव कर लेना है सिंपली। तो जब सेव कर लोगे उसके बाद आपको फिर से बैक चले जाना है। तो ये यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, यहाँ से हम बैक चले जाएंगे। उसके बाद फिर से इस रील वाले ऑप्शन को ओपन करना पड़ेगा। पहले उस इफ़ेक्ट को सेव करना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद यहाँ से हम कोई भी एक फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेंगे अपनी गैलरी में से। तो मैं यहाँ पर एक लड़की का फ़ोटो है जो उसे सिलेक्ट कर लेती हूँ। तो अपने हिसाब से इसे आप एडजस्ट कर लेना, आपको छोटा बड़ा जो भी जिस तरह से चाहिए। उसके बाद आपको इफ़ेक्ट वाले ऑप्शन पर यहाँ पर चले जाना है। यहाँ से आपको सेम जिस इफ़ेक्ट अभी हमने सर्च किया है तो सेव पर जाओगे तो वो इफ़ेक्ट आपको इजीली मिल जाएगा। तो इस इफ़ेक्ट पर क्लिक करने के बाद ही आप देखिए फ़ोटो पे हमें ब्लैक वाइट का एक लाइट सा प्ले हो रहा है, मतलब एडिट हो चुका है। उसके बाद हम जाएंगे इस इमोजी वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर जाने के बाद आपको इस प्लस वाले आइकन के ऊपर जाना होगा। तो सेम उसी फ़ोटो को हमको यहाँ से ले लेना है। तो यहाँ से मैं उस फ़ोटो को यहाँ से ले लेती हूँ। उसके बाद आप अपने फिंगर्स के मदद से एडजस्ट कर लेना, छोटा बड़ा जिस भी साइज़ का आपको चाहिए इस तरह से साइड में रख लेना। इसके बाद हम जाएंगे सॉन्ग वाले ऑप्शन पर। तो इसके साथ जो सॉन्ग अटैच करना है उस सॉन्ग को हम सेव करके रखे थे पहले से, तो उसे पहले हम ढूंढ लेते हैं। तो सेव वाले ऑप्शन पे मैं चले जाऊंगी। उसके बाद उस सॉन्ग को हम ढूंढ लेंगे। तो ये सॉन्ग मुझे मिल चुका है, इस सॉन्ग के ऊपर हम प्रेस करेंगे।
तो सॉन्ग को मैं पहले आप लोगों को दिखा दूँ कौन वाला है तो ये वाला आपको सेव करके रखना पड़ेगा। तो ये सेव सेव हो चुका, आप डन कर देंगे तो हमारा सॉन्ग भी आ चुका, तो हमारा फ़ोटो एकदम एडिट होके रेडी है। तो उसको नेक्स्ट कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पर जो भी टाइटल है, हैशटैग है, अपने हिसाब से आप डाल देना। उसके बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके मैं एक फंक्शन आपको दिखाऊंगी, उसे अनेबल करना बहुत ही ज़रूर है, ज़रूरी है किसी भी रील को पोस्ट करने से पहले। तो ये हाई क्वालिटी अगर ऑफ रहेगा तो इसे ऑन कर लेना। I hope आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो।